दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताएंगे whatsapp account delete kaise karte hain। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने whatsapp account को डिलीट करना चाहते हैं लेकिन आपको अपना whatsapp account delete करना नहीं आता है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों, whatsapp account delete करने के लिए आपको सबसे पहले अपना WhatsApp ओपन करना है। मैंने यहाँ पे अपना WhatsApp ओपन कर लिया है। WhatsApp ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पर राइट साइड में ऊपर जो है थ्री डॉट दिखाई देंगे, आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे डिलीट माई अकाउंट का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको यहाँ पर डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करना है। डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करने के बाद अब आपको ऐसे इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डाल देना है। आपने जिस भी फ़ोन नंबर से अपना WhatsApp account बनाया था वही फ़ोन नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मैं यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। मैंने यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डाल दिया है। फ़ोन नंबर डालने के बाद अब आपको यहाँ पर डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करना है। डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक रीज़न सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सिलेक्ट अ रीज़न, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पे बहुत सारे रीज़न आ जाएंगे। आप इनमें से कोई भी एक रीज़न सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अदर सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद अब आपको यहाँ पर डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करना है। डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से यहाँ पे एक बार डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करना है। फिर से एक बार डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए हमारा जो है whatsapp account delete हो चुका है। आप भी इसी प्रकार से अपने WhatsApp account को डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी इस वीडियो को देख के कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और ऐसे ही नॉलेज वाले वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ हमारे Technical Shiv यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।